जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict. तो दोस्तों, अब तक मैं इंडियन नेवी के फ्यूचर प्रोजेक्टों के बारे में लगभग सभी जानकारी दे चुका हूं, लेकिन इंडियन नेवी फ्यूचर सीरीज के इस आखिरी video में मैं आप लोगों को इंडियन नेवी के फ्यूचर के हेलीकॉप्टरों के बारे में बताऊंगा। बेसिकली दोस्तों, अगर देखा जाए तो नेवी में कई तरीके के हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल होता है और नेवी का प्लान भी है कि और भी कई तरीके के बड़े और आधुनिक हेलीकॉप्टरों को नेवी के बेड़े में शामिल किया जाए। रिपोर्ट के मुताबिक नेवी के फ्यूचर प्लान में टोटल चार अलग अलग टाइप के हेलीकॉप्टरों को इंडियन नेवी के बेड़े में शामिल करने का इरादा है, जिनमें तीन हेलीकॉप्टर तो मल्टी रोल कैटेगरी का है, जबकि चौथा हेलीकॉप्टर यूटिलिटी हेलीकॉप्टर है। दोस्तों, मल्टी रोल कैटेगरी के हेलीकॉप्टर में सबसे पहले नाम आता है सिकोर्स्की M H sixty R helicopter. दोस्तों, इन हेलीकॉप्टरों को रोमियो हेलीकॉप्टर या सीहॉक हेलीकॉप्टर भी कहा जाता है। टोटल दोस्तों ऐसे चौबीस हेलीकॉप्टरों को अमेरिकी कंपनी लॉकहीड मार्टिन और उसके शाखा सिकोर्स्की से परचेस किया जा चुका है, जिनमें से पांच हेलीकॉप्टरों का डिलीवरी अब तक हो चुका है और उन्नीस हेलीकॉप्टरों के डिलीवरी अभी भी बाकी है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो हेलीकॉप्टर है ये मल्टी रोल हेलीकॉप्टर इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ये एंटी सबमरीन, एंटी सरफेस मिशनों को अंजाम देने के साथ साथ स्पेशल फोर्सेस के mission, even vertical replenishment, search and rescue और कई तरीके के अन्य मिशनों को भी अंजाम दे सकता है। हेलीकॉप्टर में कई तरीके के हथियार जैसे कि हेलफायर जैसे एयर टू सरफेस मिसाइल और मार्क 54 जैसे टॉर्पीडो भी तैनात हो सकता है। इन हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल करके जहां पे इंडियन नेवी के बेड़े के सीकिंग हेलीकॉप्टरों को रिप्लेस किया जाना है, तो वहीं पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इन हेलीकॉप्टरों का तैनाती इंडियन नेवी के फ्रंट लाइन कहे जाने वाले डिस्ट्रॉयर और फ्रिगेटों के अलावा एयरक्राफ्ट कैरियर पे भी होगा। दोस्तों, नेक्स्ट हेलीकॉप्टर है इंडियन मल्टी रोल हेलीकॉप्टर और दोस्तों इस हेलीकॉप्टर के नेवल वेरिएंट को इंडियन नेवी के लिए फिलहाल बनाया जा रहा है। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि कम से कम ऐसे साठ हेलीकॉप्टरों को इंडियन नेवी के बेड़े में शामिल करने का एक इरादा है। और दोस्तों, ये जो हेलीकॉप्टर है ये असल में डेक बेस्ड मल्टी रोल हेलीकॉप्टर के रूप में डेवलप किया जाना है, जिसका इस्तेमाल इंडियन नेवी के बेड़े के लगभग सभी तरीके के जहाजों में हो सकेगा। दोस्तों, ये भी एक मल्टी रोल हेलीकॉप्टर है, मतलब ये भी एम एच सिक्सटी के जैसे ही काम कर सकेगा। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इन हेलीकॉप्टरों के कई तरीके के वेरिएंटों को बनाया जाएगा, जिनमें anti submarine, anti surface, search and rescue, vertical replenishment, even transport variant भी होगा। फिलहाल हेलीकॉप्टरों के डेवलपमेंट का काम हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड कर रहा है। दोस्तों, नेक्स्ट मल्टी रोल हेलीकॉप्टर है नेवल मल्टी रोल हेलीकॉप्टर या फिर कहे तो ध्रुव हेलीकॉप्टर के नेवल वेरिएंट। फिलहाल दोस्तों इन हेलीकॉप्टरों को पहले विदेशी कंपनी से खरीदने का इरादा रखा गया था, लेकिन बाद में ध्रुव हेलीकॉप्टरों को जिस तरीके से नेवल वेरिएंट में कन्वर्ट किया गया उसे देखते हुए एक रिक्वायरमेंट इशू किया गया है और वो भी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को। ध्रुव हेलीकॉप्टर असल में एयरफोर्स और आर्मी के लिए बनाया गया एक एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर है और रिपोर्ट के मुताबिक ऐसा करीबन एक सौ तेईस हेलीकॉप्टर के वेरिएंट इंडियन नेवी के लिए खरीदा जाएगा, जो इंडियन नेवी के जहाजों के ऊपर ऑपरेट होगा। दोस्तों, नेक्स्ट हेलीकॉप्टर है यूटिलिटी हेलीकॉप्टर। फिलहाल इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत करीबन एक सौ ग्यारह हेलीकॉप्टरों को खरीदा जाना है और दोस्तों इसके अंतर्गत भी शायद स्वदेशी हेलीकॉप्टरों को ही परचेस किया जाए। रिपोर्ट के मुताबिक इन हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल करके इंडियन नेवी के बेड़े के चीता और चीतक जैसे हेलीकॉप्टरों को रिप्लेस किया जाना है और संभावित इन हेलीकॉप्टरों का जगह लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर मतलब एयरफोर्स और आर्मी के लिए बनाया गया हल्के वजन के हेलीकॉप्टर ही ले। ऑलरेडी लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टरों का डेवलपमेंट हो चुका है और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इसके नेवल वेरिएंटों का भी डेवलपमेंट किया जा रहा है, जिसमें विंग को फोल्ड किया जा सकेगा और ब्लेड को भी फोल्ड किया जा सकेगा। और इन हेलीकॉप्टरों को डेवलप करने के लिए एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर के नेवल वेरिएंटों के एक्सपीरियंस का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो दोस्तों ये था आज का video. अगर आपको video अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा video देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।